कि वेलकम बैक तु दिश्टैन आप ख्लास नाइव दिर इस्टैन्ट तोड़े वी आर गई तो डिसक्स इस अबाउट देखिए अधिट्र आराउंड उस प्यॉर श्टैन्ट आज का जो अमारा टॉपिक है वाँ आज चेकन चेप्टर चेप्टर नमर्ड्टू से है इस around us pure क्या हमारे आसपास हमारे आराउंड जो माइटर आय जाते हैं जो पदार्त हैं उसक्षित हैं क्या हमारे आसपास के पदार्थ सुद्ध हैं ओके आउडो वी जज्ञे विद्ध मिल घी बटर साल्ट स्पास मिनरल वाट।र और जुज्ञेट वी बाई from the market are pure students हम कैसे हैं जजज करेंगे हम कैसे जानते हैं जान सकते हैं कि जो हम बाजार से खरीबते हैं जो मिल्क हुआ, घी हुआ, बैटर, साल मिनरल वाटर एंड जूस इस सब क्या हैं pure है क्या यह pure है इसको हम कैसे जजज कर सकते हैं Have you ever noticed that word pure written on the pack of those consumables consumables students Have you ever noticed the word pure written on the packet of these consumables consumables students क्या आपने कभी एवर कभी आपने कभी नूटिस किया कि word pure जो हम consume करने वाले पदार्थ हैं खाने वाले जो पदार्थ होते हैं उनके डिब्भू पर उनके पैकेट्स पर आप देखते हैं कि या word pure लिखा होता है प्योर लिखा होता है जो यह खाने वाले सबस्टांस हैं इसको क्या आपने कभी नूटिस किया कि इनको जो आप मार्केट से खरीबते हैं उस पर क्या है प्योर लिखा होता है फार ये common person pure means having no adultrition students एक common person के लिए जैसे हम लोग क्या है common person के लिए pure means क्या होता pure का मतलब होता having no adultrition, pure का मतलब हो गया कि इसमें कोई भी मिलावत ना हो but for a scientist all these things are actually mixture of different substances and hence not pure लेकिन students scientist की पर पर बैग्यानिक प्रिष्टिस से अगर हम इस सारे चीज़ को दिखते हैं तो they are actually mixture ये क्या है बिभिन बिभिन different substance के क्या है mixture है hence not pure इसलिए क्या है pure नहीं है for example milk is actually a mixture of water white protein it's the students example के तोर पर जैसे हम milk को लेते हैं तो milk में देखते हैं क्या वो भी mixture है इसका water का white का और protein का okay when a scientist say that something is pure it means that all the constituent particles of the substance are the same in their chemical nature students when a scientist say that something is pure जब कोई भी scientist किसी विवस्त को pure बताता है उसका मतलब pure बोलता है तो उसका मतलब क्या हुआ कि इसमें जो particles से हैं इसके जो constraint particle है are the that substance की जो constraint particle है same in their chemical nature वो chemical nature मतलब रासायनिक द्रिष्ट से chemical नेचर से रासायनिक द्रिष्ट से ना रासायनिक nature से वो क्या है same होना चाहिए यह pure substances consist आपे single type of particle जो pure substance होते हैं उनमें क्या है केवल other words दूसरे वर्ट से यह substance is pure single form of matter student एक ही एक ही जो हता है इस substance is pure single form of matter एक substance जो pure है इस substance is pure single form of matter वो क्या है वो एक ही प्रकार के matter से single form of matter matter का pure वो एक ही प्रकार के means एक सूर्थ प्रकार pure substance एक ही प्रकार के करूं से मिलकर के बना होता हुआ matter की क्या है एक ही प्रकार के particle से मिलकर के बना होता है as we look around student जब हम अपने चारू तर देखते हैं we can see that most of the matter around us exist as mixture of two are more pure components more pure components for example sea water mineral soil its sea or example are all mixtures student जब हम अपने चारू तरफ देखते हैं तो हम क्या पाते हैं कि all substances चुप सब्सटांस हैं two are more दो या दो से अधिक pure constituents से मिलकर के बने होते हैं pure components से मिलकर के बने होते हैं जो हम अपने चारू तरफ देखते हैं तो बहुत तारे ऐसे mixture exist है mixture दिखाई देते हैं जो क्या है pure substance से मिलकर के मतलब pure components से मिलकर के बने होते हैं में जब देखते हैं तो क्या है मतलब जितने भी सबस्टांस से वहाद दो या दो से अधिक प्योर कान्स्टिज्वेंट सुद्ध अवयों से मिलकर के बनी हैं ओके फार एक्जम्पल जैसे सी वाटर समुद्र का वाटर देख लेते हैं ओके समुद्र का चल है खनीज है मिनरल से हैं स्वाइल एटिसी आर आल मिक्चामपल कि वाट इज एएविक चरी स्टोडन्न मिक्चराइब कांस्टीट वेटड बाइ मोर दैन वन काईंड आफ यॉर फामप मेट इस्टोडन्न जो होता मिक्चर एक से या एक से अधिक सुध तत्तों प्योर एलमेंट्स या प्योर फामाफ मेटम ठीक है सुध तत्तों या योको से कंपाउंट से मिलकर के बना होता है we know that dissolved sodium chloride can be separated from water by the physical process of evaporation students we know that हम जानते हैं कि जो dissolved sodium chloride we know that dissolved sodium chloride dissolved sodium chloride dissolved हुला हुआ sodium chloride जो dissolved है उसको separate कर सकते हैं कहां से वाटर से बाइदा फिजिकल प्रोसेस वास्पिकरन या आस्वन विधी द्वारा से इसको प्रिथक किया जा सकता है हाविवर sodium chloride is itself a pure substance and cannot be separated by physical process into the chemical constituent similarly students वैसे क्या है sodium chloride को क्या है एक सुद्ध यह वो प्योर सब्स्टांस है क्या है प्योर सब्स्टांस है और इसे मिन्स इसको हम फिजिकल प्रोसेस के द्वारा द्वारा इसके chemical constituent में हम इसको सेपरेट नहीं कर सकते या सेपरेट नहीं हो सकता है sodium chloride is itself यह प्योर सब्स्टांस sodium chloride क्या है एक प्योर सब्स्टांस है और इसको सेपरेट नहीं किया जाता बाई इसको हम क्या सेपरेट नहीं कर सकते हैं इसके रासायनिक आवयोयों में हम इसको प्रिठक नहीं किया जा सकता आपने chemical constituent में similarly sugar is a substance which contain only one kind of pure matter and its composition is the same throughout students similarly sugar is a substance sugar एक ऐसा substance students इसी प्रकार क्या है एक ऐसा प्रदार्थ है क्योंकि यह है एक अहीं प्रकार का शुद्ध आवयो रखता है और इसका योगी के शमान रहता है और इसके जो compounds होते हैं सुगरी जे substance which contain only one kind of pure matter सुगरी का ऐसा substance है जिसने क्या है only one प्रकार के pure matter है only one kind of pure matter and its composition is the same throughout और इसका इसलिए इसके जो composition है वो क्या रहते हैं शमान रहते हैं इसके योगी के समान रहता है सेंट्राइब सॉफ्ट ड्रिंक एंड स्वाइल और नाट सिंगिल प्योर सब्स्टांस इस्टोन जो सॉफ्ट रिंक है सुद जो यह पेपर दारता है यह होंगे स्वाइल देख रहे हैं यह एक समान कर नहीं होते हैं यह क्या है यह उच्छिंगल सबस्टांस इंगल को सबस्टांस नहीं पाकिपर दोस्टांस इंगल सोर्स अफ यह substance may be it will always have the same characteristic property students source of the pure substance the pure substance source and may be it will always have the same characteristics properties it will be scared of pure substance of things so that kisibis wrote the problem he was whatever the source of a pure substance pure substance is also to kisibis with pure substance kisibis source of a no may be it will always have the same character us to choose characteristics for the book how do you think okay in case of characteristics character is just property jay it's key to lecture property gonna okay out there for we can say that in mixture contain more than one pure substance students is which we can say that of this way how to determine from this community minuscs is there a little bit of structure and maybe it will be a piece of substance who to do students are next topic you okay type of mixture is kappaq akeq झाल झाल